अगर आपको 5paisa application से loan लेनी है तो आप किस तरह से loan ले सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत ही कम इंटरेस्ट के साथ loan मिल जाएगी। सबसे पहले हम बात करेंगे इस एप्लीकेशन को किस तरह से यूज करना है। इसके लिए आपको प्ले स्टोर पर उपलब्ध एप्लीकेशन नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको गूगल पर जाना है और टाइप करना है 5paisa loan dot com. अब जैसे ये साइट आप सर्च करेंगे तो इसका इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा ओपन होने के बाद। अब यहाँ पर आपसे पूछता है कि जो भी आप loan लेना चाहते हैं वो किस नंबर से लेना चाहते हैं। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर सर्च करना है, यानी कि टाइप करना है। इसके बाद सबमिट कर देना है। आप सबमिट करेंगे तो एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर सेंड किया जाता है। अब यहाँ पर नीचे की ओर इसकी जानकारी आप देख सकते हैं कि इसमें क्या-क्या कंडीशन लगाई हुई है, इनके बारे में भी आप जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं इसके पूरी डिटेल के बारे में। मोबाइल नंबर वेरीफाई करने के बाद अब आपकी प्रोफाइल कुछ इस तरह से ओपन हो जाती है। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन आता है loan का, आपको सिंपल सा loan पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देखेंगे बारह परसेंट पर एनुअल के हिसाब से आपको यहाँ पर loan मिल रही है, वो भी आप पाँच लाख रुपए तक की loan ले सकते हैं। इसके लिए आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ का, सिंपल सा आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर अपनी पर्सनल डिटेल फिल करनी होती है, जैसे कि आपका पैन कार्ड नंबर क्या है यहाँ पर आपको टाइप करना होगा। इसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर फिल करनी होगी। ध्यान रहे जो भी आप ईमेल यहाँ पर फिल करेंगे वह वैलिड होनी चाहिए, आपके पास ओटीपी वगैरह भी आ सकती हैं। इसके बाद आपका जो डेट ऑफ बर्थ है पैन कार्ड के हिसाब से वो यहाँ पर इस कॉलम में आपको फिल कर देना है। यहाँ पर अपने पैन कार्ड के हिसाब से ही डेट ऑफ बर्थ फिल करिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना पिन कोड देना है, यानी कि आपका जो एरिया पिन कोड क्या है ये आप आधार कार्ड के बैक में देख सकते हैं। अब इसके बाद ऑप्शन आएगा आपके सामने जेंडर का, आप मेल फीमेल या अदर हैं तो आप इनमें से चॉइस करेंगे। जैसे कि मैं मेल हूं तो मेल पर क्लिक करके यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, आपको सिंपल सा नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर नीचे की ओर देखेंगे तो एक ऑप्शन आपको मिल रहा होगा I I F L financial की तरफ से ये पावर्ड है, यानी कि इनकी तरफ से ये अप्रूव किया गया है। अब आपके सामने आ जाता है how much money you need, यानी कि आपको कितने रुपए की ज़रूरत है आपको यहाँ पर बताना होगा। जैसे कि हम यहाँ पर इकसठ हज़ार रुपये फिल कर रहे हैं और जो हमारा मंथली इंटरेस्ट होगा वो होगा two point zero percent onward के हिसाब से, यानी कि हमें एक महीने के अंदर two point zero, two point four के हिसाब से इंटरेस्ट देना होगा इन इकसठ हज़ार रुपये पर। आप जितनी भी loan लेंगे आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा कि आप ये loan कितने दिन के लिए लेना चाहते हैं। आप चाहे तो सिक्स मंथ के लिए ले सकते हैं, आप चाहे तो तीन महीना के लिए ले सकते हैं। आप जो भी ईएमआई होंगी वो आपकी नीचे की ओर दिखाई देती हैं। तो चलिए हम एक बार आपको क्लिक करके दिखा देते हैं।
अब जैसे हम सिक्स मंथ पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इसकी ईएमआई निकल कर आ जाती हैं। टोटल ईएमआई छः बनेंगी और जो ईएमआई होंगी वो कितने रुपए की होंगी यहाँ पर आपको दिखाया जाएगा, यानी कि आपको हर महीने कितनी ईएमआई पे करनी होंगी अगर आप इकसठ हज़ार रुपये लेते हैं तो। इसके बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाता है नेक्स्ट का। अगर आप छः महीने के लिए loan लेना चाहते हैं तो आपको सिंपल सा नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने जो आपकी जितनी भी loan होगी वो अब यहाँ पर चेकिंग होती है कि आपकी जो डॉक्यूमेंट है वो ठीक है या नहीं है। यहाँ पर आपका थोड़ा बहुत सिबिल स्कोर भी चेक किया जा सकता है। इसके बाद आपसे ये कहता है कि क्या आप एग्री हैं अपने क्रेडिट एनालिस्ट के लिए। अगर आप एग्री होते हैं तो आपको नीचे I S I agree पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका जो सिविल स्कोर है वो चेक किया जाएगा। यहाँ पर आपको कम सिविल स्कोर पर भी loan मिल जाती है। इसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। अब जैसे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपकी डिटेल आ जाती है। अब यहाँ से आपसे पूछेगा जो भी आप loan अमाउंट लेंगे वो कौन से अकाउंट में लेना चाहते हैं। आप चाहें तो इन बैंक में ले सकते हैं। आप किसी भी बैंक को यहाँ पर क्लिक करेंगे, जैसे मैं आईसीआईसीआई पे क्लिक करूँगा तो इसके बाद मुझे यहाँ पर इसकी डिटेल फिल करनी होगी। अब जैसे ही फिल करेंगे तो अब यहाँ पर एक ओटीपी आपके नंबर पर सेंड किया जाएगा और यहाँ पर आपका जो अकाउंट है वो वेरीफाई किया जाएगा। यहाँ पर आपके एक रुपये आपके अकाउंट में सेंड किया जाता है, जिससे कि अकाउंट वेरीफाई हो जाता है। अब अकाउंट वेरिफिकेशन होने के बाद आपके अकाउंट में 24 फोर आवर्स तक आपके अकाउंट में पैसे सेंड कर दिए जाते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर इसकी पेनल्टीज वगैरह भरनी होती हैं अगर आप इनकी loan को डू करते हैं तो। ये सारी जानकारी दोस्तों मैंने आपको बता दी है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching this video.